वो एक government school है, वो school के आगे एक traffic signal हुआ करता था, signal जब भी red होता था तो car वाले, scooter वाले, cycle वाले पम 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 इस तरह हौन बजाते रहते थे, उस हौन की अवाज से हमारी school में हमें इशा disturbance होता था, teachers बच्चों को ठीक से पड़ा भी नहीं पाते थे, एक बार school principal classroom में आकर Dear students, हमेशा की तरह इस साल भी हमें school leader को select करना होगा, interested students उनके नाम दे सकते हैं यूँ कहकर चले गए, classroom में सब मेरे नाम के साथ साथ एक और लड़की शालिनी को nominate किये शालिनी तब खड़े होकर Dear friends, अगर मैं school leader बन गई, तो principal से बात करके मैं school buses की संख्या बढ़ाने कहूंगी गाउं से आने वाले बच्चों के लिए school buses का इंतिजाम करवाऊंगी School population तो बढ़ी रही है, लेकिन number of washrooms नहीं बढ़ रहे हैं So better sanitation needs भी ध्यान में रखूंगी यूं कहने लगी, सब तालिया मारे अब जब मेरा turn आया, तो क्या बोलूं समझ नहीं आया क्यूंकि शालिनी ने school के सारे समस्या के बारे में बात कर चुकी थी मैं खड़े होकर जब बात कर रहा था, तो पीपीप, पूपूप, यो हॉन की अवाज आने लगी इसलिए तुरंट मैंने, dear students, मैं जीतूंगा या नहीं, पता नहीं बट हमारे school का most disturbing problem, हॉनकिंग हमारे school के पास ही से इस traffic signal से आने वाली हॉन की अवाजे में solve करूंगा बोला, वहीं पर खड़े class teacher What? तू solve करेगा? बठाओ, school principal, traffic police वाले, कोई इस problem को solve नहीं कर पाए तो तुम केसे solve करोगे? पूछे, मैं Madam, believe me, मैं कर सकता हूँ, कहा Classroom में students, teachers, किसी ने मुझे पर विश्वास नहीं किया अगले दिन, school principal मुझे बुला कर देखो बेटा, school leader बनने के लिए, जो नामुम्किन agenda हो, या promises हो, वो नहीं करनी चाहिए Do you understand? कहे, तब मैं, Sir, believe me, मैं सच में solve कर सकता हूँ, मैं उस पर workout भी कर रहा हूँ, principal ठीक है फिर, अगर तुमने उस school problem को solve कर दिया, तो मेरे तरफ से और सारे teachers के तरफ से तुमें ही vote देंगे, ठीक है ना? कहे, उस शाम मैं police station जाकर वहाँ SI से, Sir, हमारे school के पास उस traffic signal के बारे में बात करने आया हूँ, वो बहुत disturbing है, Sir बोला, SI यह, उसके लिए हमारे department वाले बहुत प्रहतने कर लिये, traffic को divert किये, no horn zone भी लगाए, और बहुत सारी तरीकों से try किये, but no use बोले, में, Sir, आप support कीजिए, हम मिलकर अपने school problem को solve करेंगे कहे कर चला गया, अगले दिन first period maths, attendance होने के बाद maths teacher और दो बच्चे नहीं आए, वो आए, तब तक मैं class start नहीं करूँगा बोले कुछ देर बाद वे दोनों आए, maths teacher Dear students, अपसे मुझे पूरा attendance मिले, तब तक मैं class सुरू नहीं करूँगा आप में कोई भी late ना आए, तब तक मैं class नहीं लूँगा बोले, अगले दिन सब जल्दी आगे, maths teacher तब Very good, full attendance है यूँ कहकर class start किये मुझे तुरंत एक idea आया, उस शाम ट्राफिक पुलिस के पास जाकर Sir, I have an idea, signal waiting periods 60 seconds है ना अपसे अगर कोई horn बजाए, तो उस sound से 10 seconds बढ़े वैसे कुछ करना होगा Sir, कहा, ऐसा ही बात तो सही है, लेकिन उससे problem कैसे solve होगी horn और बजाने लगेंगे, लोग भी चिड़दाएंगे बोले, मैं हाँ, सच्छे Sir, शुरू शुरू में लोग चिड़कर horn और बजाने लगेंगे लेकिन फिर उससे कोई फाइदा नहीं है और ultra time waste हो रहा है, ये एक एक को धीरे से समझ आएगा Sir Believe me, हमारे स्कूल में मैंस टीचर अगर एक भी देर से आए तो क्लास शुरू नहीं करते थे तब लेट आने वाले हमारी वज़े से सब को तखलीफ हो रही है सोचकर जल्दी आने लगे सेम आइडिया यहां पर लगा सकते हैं Sir अगले दिन ट्राफिक पूलिस वाले ट्राफिक सिग्नल के पास इसाई देखिए यह सिग्नल के पास साउंड पोलुशन मेजरमेंट करने वाला एक यंत्र लगा गया है अगर यह 60 डेसिबल से ज्यादा बढ़ा तो आपका सिग्नल टाइम भी बढ़ जाएगा आपके कार से आए साउंड के वज़े से बाइक से आए साउंड की वज़े से 20 डिसिबल से बढ़ने लगेंगे यूं अनौंस किया, बस जैसे expect किया, सब चिड कर, Pam-pam-pam-pam-pam-pam, होन्न बजाने लगे, एक बाइक वाला यह है, यह क्या rules है, बेकार के rules यूं लगातार होन्न बजाते गया, उसकी वज़े से signal time 60 seconds से 70 seconds बढ़ गया बस सब उस पर चिलाने लगे इस तरह अगले दिन से साउंड हॉन कम होते गया तीसरे दिन तो किसी ने हॉन ही नहीं बजाया पुलिस एसाई वेरी गूट तुमारे स्कूल का प्राबलम तुमने सॉल्व किया कंग्राचुलेशन्स बोले स्कूल प्रिंसिपल कहे एलेक्शन्स हुए फिर मुझे लीडर बनाए गया बाइदवे मैं नेम इस अब्दुल कलाम